सब्सक्राइब कीजिए टेक जे की यूटिब चनल को और वेल आइकन को दवाए रोजाना टेकनलोजी वीडियो देखने के लिए सबसे पहले मैं हो जांगिर और आप देखने टेक जे की यूटिब चनल दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ like application में आप logout कैसे हो सकते हैं तो दोस्तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा और वीडियो को mistake ना करे और वीडियो पसंद आए तो like कर देना और पसंद ना आए तो dislike कर देना तो दोस्तो open कर लेने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह interface आजाएगा तो दोस्तो यहां आपको काफी सारा option मिल जाता है यहां आपको level का, search का और live का, invite का, language का और जो setting मिलता है आपको setting का तो setting पे click करना है आपको setting पे click कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह interface आजाएगा तो दोस्तो यहां आपको यहां भी आपको काफी सारा option मिल जाता है प्राइवेट का, block list का और watermark, remove, link account, about यहां logout सबसे नीचे जो आपको option मिल जाता है logout का तो दोस्तो यहां logout के option पे click करते हैं logout के option पे click करने के बाद यहां आपके सामने कुछ इस तरह interface आजाएगा तो दोस्तों यहां सरे कर देना है तो यहां मैं कर देता हूँ उसके बाद यह logout हो चुका है आप देख सकते हैं फिर आपको ध्यान रखना है जो आप पहले जो आप ID जो था वो आप किस चीज से यह mobile number से logging हुए थे या facebook से या instagram से या google से तो आपको ध्यान रखना है फिर से अगर आप अपने ID को फिर से वापिस logging करना चाहते हैं तो फिर अपने profile पर क्लिक करें यहां जो आपको profile का option दिया जा रहा है तो profile पर click करना है profile पर click करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह interface आजाएगा तो यहां आप जैसे की यहां आपको तीन चार option मिल जाता है facebook का भी मिल जाता है और mobile number और google और instagram तो मैं facebook से logging हुआ था तो मैं facebook से logging हो जाता हूँ facebook से अब देख सकते हैं मैं logging हो चुका हूँ तो दोस्तो इसी तरीके से आप अपना logout भी हो सकते हैं और logging भी कर सकते हैं तो दोस्तो मैं उमीद करता हूँ जो आपको वीडियो पसंद आए तो like कर देना और take jake youtube channel में new है तो subscribe कर लेना रोजाना ऐसा ही technology वीडियो देखने के लिए